हेलो दोस्तों, और बढ़िया सब स्वागत है आप सबका हमारे और आपके प्यारे से चैनल Cooking Mukhiya पर। कम समय में कुछ स्वादिष्ट और हेल्दी खाने का मन है तो बनाइए मज़ेदार नाश्ता और लंच बॉक्स रेसिपी। और ये बनाना तो बहुत ही आसान है, तो चलिए रेसिपी शुरू कर लेते हैं। तो इसके लिए हमने एक कटोरी मूंग दाल को भिगो दिया था दो से तीन घंटे के लिए। तो देखिए ये सॉफ्ट हो गई है। यहाँ पे हमने एक कटोरी ये लेफ्ट ओवर राइस लिया है, पके हुए चावल। अब इसे हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे। इसमें अभी हम पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे। और चार से पाँच हमने लहसुन की कलियाँ और तीन से चार हरी मिर्च और दही को लिया है। यहाँ पे हमने टोटल चार चम्मच दही लिया है। दही खट्टा ना हो इस बात का ध्यान रखें। आप ताज़े चावल भी यूज़ कर सकते हो। एक कटोरी हमने यहाँ पे सूजी ली है और देखिए इसे हमने पीस लिया है। तो देखिए ये अच्छे से स्मूथ पेस्ट बन गया है, थोड़ा सा दरदरा रहता है। इसमें हमने एक कटोरी पानी डाल के फिर से मिक्सी जार को चला लिया है। एक बोल में हमने ट्रांसफ़र कर लिया है। स्वाद के अनुसार नमक और एक टीस्पून चाट मसाला और स्वाद के अनुसार हमने लाल मिर्च डाली है। इसे अच्छे से एक मिनट हम फेंट लेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे हमारे आने वाली वीडियो का लिंक आप तक पहुंच सके। तो देखिए दाल हल्की हो गई है। यहाँ पे हमने कुछ सब्जियाँ ली हैं, तो देखिए इस तरह से हमने काट लिया है और बीट रूट भी लिया है। एक पैन में थोड़ा सा ऑयल या घी लगा लेंगे। देखिए इस तरह से। गैस की फ्लेम अभी हमने बिल्कुल स्लो रखी है और यहाँ पे हमने आधा टीस्पून इनो को डाल दिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और देखिए इस तरह से चम्मच से अच्छे से फैला देंगे। ज़्यादा इसे मोटा नहीं फैलाएंगे, बिल्कुल पतला पतला। देखिए इस तरह से ये नाश्ता आप एक बार ज़रूर बना के देखना। ये कम समय में हेल्दी नाश्ता बन के तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे हमने टमाटर, शिमला मिर्च, प्याज और धनिया को इस तरह से फैला दिया है और इस पे हमने ये चीज़ भी डाल दिया है। बच्चों को चीज़ बहुत पसंद होता है, तो यहाँ चीज़ बिल्कुल ऑप्शनल है। तो यहाँ पे हमने चीज़ को इस तरह से पूरे में अच्छे से फैला दिया है और इसके ऊपर हम बैटर भी पतला पतला इस तरह से फैला देंगे। देखिए इस तरह से। और ऊपर से भी हम इस तरह से प्याज, शिमला मिर्च, टमाटर को लगा देंगे। ये देखने में भी अच्छा लगेगा। थोड़ा सा हमने हरा धनिया डाल दिया है और ढककर इसे स्लो फ्लेम पर अच्छे से इसे पका लेंगे। तो पाँच से छः मिनट हो गया है, नीचे से देख लेंगे इसे। तो ये हो गया है। ये आप बिना ऑयल के भी बना सकते हो। इसी तरह से देखिए इस तरफ भी हमने अच्छे से इसे पका लिया है। तो देखिए देखने में कितना शानदार नाश्ता लग रहा है। कम समय में ये नाश्ता बन के तैयार हो गया है और Tasty के साथ साथ ये हेल्दी भी है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में, सुबह के नाश्ते में भी बना के दे सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने इसे काट लिया है।
अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक से सब्सक्राइब कर लें। चटनी या चाय के साथ एंजॉय करें। Thanks for watching. Take care. Bye.